साथियों, रमजान का भी पवित्र महना शुरू हो चुका है। जब पिछली बार रमजान मनाया गया था, तो किसी ने सोचा भी नहीं था, कि इस बार रमजान में इतनी बड़ी मुसिवतों का भी सामना करना पड़ेगा। लेकिन अब जब पुरे विश्व में ये मुसिवत आही गई है, तो हमारे सामने अवसर है इस रमजान को सैयम, सदभावना, सब्वेदन सिल्ता और सेवा भाव का प्रतिक बनाए। इस बार हम पहले से ज़्यादा इबादत करें, ताकि इद आने से पहले दुनिया कोरोना से मुक्त हो जाए और हम पहले की तरह उमंग और उत्सा के साथ इद मनाए। मुझे विश्वास है कि रमजान के इन दिनों में स्थानी ये प्रसासन के इन दिशान निर्देशों का पालन करते हुए, कोरोना के खिलाब चल रही इस लड़ाई को हम और मजबुत करेंगे। भारत समेत दुनिया भर में त्योहारों को मनाने का स्वरूपी बदल दिया है, रंग रूप बदल दिये हैं। अभी पिछले दिनों ही हमारे यहां भी बिहू, बैसाकी, पुथंडू, विशू, ओरिया न्यू येर। ऐसे अनेक त्योहार आए। हमने देखा कि लोगों ने कैसे इन त्योहारों को घर में रहकर और बड़ी सादगी के साथ और समाज के प्रती शुपचिंतन के साथ त्योहारों को मनाया। आमतोर पर बेंत्योहारों को अपने दोस्तों और परिवारों के साथ पुरे उत्साह और उमंग के साथ मनाते थे। घर के बाहर निकलकर अपनी खुशी साजा करते थे। लेकिन इस बार हर किसी ने सैयम बरता लोगडाउन के नियमों का पालन किया। हमने देखा है कि इस बार हमारे इसाई दोस्तों ने इश्टर भी घर पर ही मनाया है। अपने समाज, अपने देश के प्रतिये जिम्मेदारी निभाना आज की बहुत बड़ी जरुरत है। तभी हम कोरोना के फैलाव को रोक पाने में सफल होंगे। कोरोना जैसे वैश्विक महमारी को परास्त कर पाएंगे।